ततस्ततो नियम्यैतद् आत्मन्येव वशन्नयेत्। तात्पर्य, मन अपनी चंचलता तथा अस्थिरता के कारण जहां कहीं भी विचरण करता हो, मनुष्य को चाहिए कि उसे वहां से खींचे और अपने वश में लाए। हरे krishna.
धन्यवाद माता जी। तो कल हमने 25 श्लोकों तक पढ़ा था कि किस तरह से भगवान बताते हैं कि समाधि में जो स्थित हो गए हैं उनके आ, मन किस प्रकार से उन्होंने अपने वश में करके रखा है। तो आगे भगवान इसी को कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और फिर भगवान बता रहे हैं कि मन अपनी चंचलता तथा अस्थिरता के कारण जहां कहीं भी विचरण करता है वो मनुष्य को चाहिए कि उसे वहां से खींचे और अपने वश में करे। तो मन का जो ये स्वभाव है, चंचल होना, स्थिर होना, ये भगवान यहाँ पे बता रहे हैं कि जब कभी स्वरूप सिद्ध व्यक्ति जो आ, योगा में स्थित रहना चाहता है, समाधि में स्थित रहना चाहता है, तो अगर मन उसका कहीं भी इधर उधर जा रहा है या फिर विचरण कर रहा है, अस्थिर हो रहा है, तो उसे अपने मन को वश में करना है और उसे वहां से खींच करके वापस लाना है। तो जो मन को वश में रखता है, prabhupada बताते हैं, वह गोस्वामी कहलाता है। गो का अर्थ होता है इंद्रियों और स्वामी का अर्थ है इंद्रियों का स्वामी, यानी कि जिसने अपने मन को वश में रख लिया है, यानी कि जो जिसने अपने इंद्रियों को वश में कर लिया है, तो वो गोस्वामी कहलाता है। लेकिन जो मन के वशीभूत हो गया है, यानी कि जो अपनी इंद्रियों के अनुसार चलता है, अपनी इंद्रियों कि अपनी इंद्रिय तृप्तियों में लगा रहता है, वो पूरी तरह वो इंद्रियों का सेवक कहलाता है, यानी कि ऐसा व्यक्ति गोदास कहलाता है। जैसा कि prabhupada अपने तात्पर्य में भी बता रहे हैं कि जिसने अपनी इंद्रियों को अपने वश में कर लिया है वो गोस्वामी है, लेकिन जो अभी भी इंद्रियों का सेवक बना हुआ है, इंद्रियों का दास बना हुआ है, उसे गोदास बोला जाता है। श्लोक संख्या 27।
शान्तमनसं ह्येनै योगिनं सुखमुत्तमम् उपैति शान्तरजसं ब्रह्मभूतकल कल्मषम् ब्रह्मभूतमकल्मषम्। तात्पर्य, जिस योगी का मन मुझ में स्थिर रहता है वह निश्चय ही दिव्य सुख की सर्वोच्च सिद्धि प्राप्त करता है। वह रजोगुण से परे हो जाता है। वह परमात्मा के साथ अपनी गुणात्मक एकता को समझता है और इस प्रकार अपने समस्त विगत कर्मों के फल से निवृत्त हो जाता है। हरे krishna.
हरे krishna. तो यहाँ पे भगवान भगवान कह रहे हैं कि जिस योगी का मन मुझ में स्थिर रहता है, यानी कि जो योग में स्थिर है और जिसका मन मुझ में स्थिर है, यानी कि जो अपने हृदय में परमात्मा रूप में भगवान को देख पा रहा है, अपने मन को स्थिर कर पा रहा है, भगवान कह रहे हैं वह निश्चय दिव्य सुख की सर्वोच्च सिद्धि प्राप्त करता है। क्योंकि जिसने भगवान का साक्षात्कार अपने हृदय में कर रहा है, जो व्यक्ति इस तरह से भगवान को अपने परमात्मा रूप स्वरूप में देख रहा है हृदय में, तो निश्चय ही वो दिव्य सुख की प्राप्ति कर रहा है। तो भगवान कह रहे हैं दिव्य सुख की सर्वोच्च सिद्धि प्राप्त करता है।
वह रजोगुण से परे हो जाता है, वह परमात्मा के साथ अपनी गुणात्मक एकता को समझता है, यानी कि गुणात्मक रूप से वो भगवान के समान है, ये इस बात को वो समझता है और इस प्रकार अपने समस्त विगत कर्मों के फल से निवृत्त हो जाता है। तो यहाँ पे prabhupada अपने पर्पट में बताते हैं कि ब्रह्मभूत वह अवस्था है जिसमें भौतिक कलमश से मुक्त होकर भगवान की दिव्य सेवा में स्थित हुआ जाता है। यानी कि वो अवस्था ब्रह्मभूत अवस्था वो अवस्था होती है जब हम भगवान को अपने हृदय में परमात्मा स्वरूप में देख पाते हैं। तो उस अवस्था में क्या होता है कि भौतिक कलमश से व्यक्ति क्या हो जाता है, मुक्त हो जाता है और वो भगवान की दिव्य सेवा में स्थित हुआ प्रतीत होता है। और जब तक मनुष्य का मन भगवान के चरण कमलों में स्थिर नहीं हो जाता, जैसा कि हम लोग ने कल भी डिस्कस किया था कि जब तक भगवान में व्यक्ति का मन चरण कमलों में भगवान के स्थिर नहीं हो जाता, तब तक वो भगवान के ब्रह्म रूप में, कोई ब्रह्म रूप में नहीं रह सकता। स वे मन krishna पदार बिंदयो, जैसा कि हमने कल पढ़ा भी था कि अम्बरीश महाराज का मन किस तरह से भगवान के केवल चरण कमलों में लगा लगा रहता था और सारी सेवाएं जो उनकी इंद्रियों की थी वो सिर्फ भगवान पे ही केंद्रित होकर के वो करते थे। श्लोक संख्या 28।
युञ्जन्नेवं सदात्मानै योगी विगतकल्मषः सुखेन ब्रह्म संस्पर्शम् अत्यन्तं सुखमश्नुते। तात्पर्य, इस प्रकार योगाभ्यास में निरंतर लगा रहकर आत्मसंयमी योगी समस्त भौतिक कल्मष से मुक्त हो जाता है और भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में परम सुख प्राप्त करता है। हरे krishna.
इस प्रकार योगाभ्यास में निरंतर लगा रहकर आत्म संयमी योगी समस्त भौतिक कलमश से मुक्त हो जाता है और भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में परम सुख प्राप्त करता है। तो आत्म साक्षात्कार का अर्थ क्या है? prabhupada अपने पर्पट में बता रहे हैं कि भगवान के संबंध में अपनी स्वाभाविक स्थिति को जानना, अपनी स्वाभाविक स्थिति को जानना यानी कि हम भगवान के अंश हैं, we are the part and parcel of the Lord. ये बात हम जब समझ जाते हैं और भगवान की भक्ति में लग जाते हैं तो भगवान की जो प्राप्ति है वही आत्म साक्षात्कार का अर्थ है। तो इस तरह से prabhupada बताते हैं कि जीव भगवान का अंश है और उसकी स्थिति भगवान की दिव्य सेवा करते रहना है, क्योंकि हम भगवान के दास हैं, हमें किसी ना किसी की दासता करनी है, जैसा कि हम बार बार डिस्कस करते हैं, या फिर हम माया की दासता करें या फिर हम भगवान की दासता करें, हमें किसी ना किसी की दासता करनी है। लेकिन हम वास्तव में क्या है, हम भगवान के वास्तव में अंश हैं ना, तो हमें भगवान की दासता करनी है, हमें भगवान का दास होना है, अपनी इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाना है। Hare krishna विभोर प्रभु जी को मैं एक मिनट, प्रभु जी मैं आपको को होस्ट कर दे रही हूँ, तो आप वन श्लोका माता जी और फिर उसके बाद नेक्स्ट आप रिसाइट कर लेंगे।
श्लोक संख्या उनतीस।
Hare Krishna माता जी।
Hare Krishna प्रभु।
सर्वभूतस्थमात्मानं सर्वभूतानि चात्मनि ईक्षते योगयुक्तात्मा सर्वत्र समदर्शनः। भावार्थ, वास्तविक योगी समस्त जीवों में मुझको तथा मुझमें समस्त जीवों को देखता है। निसंदेह स्वरूप सिद्ध व्यक्ति मुझ परमेश्वर में मुझ परमेश्वर को सर्वत्र देखता है। Hare Krishna.
Hare Krishna प्रभु। तो वास्तविक योगी समस्त जीवों में मुझको और मुझमें समस्त जीवों को देखता है। निस्संदेह स्वरूप से व्यक्ति मुझ परमेश्वर को सर्वत्र देखते हैं। यानी कि जो जीवन मुक्त व्यक्ति होते हैं, जो अच्छे से समाधि लगाकर जिन्हें ब्रह्म की अनुभूति हो रही है, ब्रह्म साक्षात्कार हो रहा है, तो ये पूरी दुनिया को परमात्मा में और परमात्मा को पूरी दुनिया की परमात्मा में पूरी दुनिया का अनुभव करते हैं। तो इस प्रकार से वो भगवान को पूरी तरह से सर्वत्र देखते हैं। तो krishna भावनामृत भावित योगी जो होते हैं वो पूर्ण दृष्टा कहलाते हैं, यानी कि वो परब्रह्म krishna को हर प्राणी के हृदय में परमात्मा स्वरूप में देखते हैं। यानी कि स्वरूप सिद्ध व्यक्ति होते हैं जो krishna भावना भावित योगी होते हैं, वो समस्त प्राणी में, हर प्राणी में, हर प्राणी के हृदय में भगवान को परमात्मा स्वरूप में देखता है। तो परमात्मा स्वरूप में भगवान को वो एक कुत्ते के भी हृदय में देखता है, एक ब्राह्मण के हृदय में भी देखता है, यानी कि समस्त समस्त जीवों के हृदय में देखता है। तो पूर्ण योगी जो होता है वो जानता है कि भगवान नित्य रूप में क्या होते हैं, दिव्य होते हैं। चाहे वो भगवान कुत्ते के हृदय में हो, चाहे ब्राह्मण के हृदय में हो, भगवान सभी के हृदय में परमात्मा के रूप में विराजमान होते हैं। तो एक krishna भावना भावित व्यक्ति जो होता है वो भगवान को आस्तिक में भी देखता है और नास्तिक में भी देख सकता है। यानी कि आस्तिक का मतलब जिसे भगवान में आस्था है और नास्तिक मतलब कि जो भगवान के स्वरूप को नहीं मानता। लेकिन जो krishna भावना भावित व्यक्ति होता है वो भगवान को दोनों में ही देखता है। तो भगवान सभी प्राणियों के स्रोत होने के कारण वे ही हमारे माता भी हैं और पालनकर्ता के समान भी हैं, जैसा कि prabhupada अपने परपट में भी बता रहे हैं। जिस प्रकार से एक माता अपने सभी पुत्रों के प्रति संभाव रहती है, उसी प्रकार से भगवान भी हम सब के प्रति, जितने भी जीव हैं, भगवान सभी के प्रति क्या होते हैं, संभाव रहते हैं। इसीलिए परमात्मा प्रत्येक जीव में जो निवास करते हैं तो स्वरूप सिद्ध व्यक्ति उनको हर किसी के हृदय में देख पाता है। श्लोक संख्या तीस।
यो मां पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्याहं न प्रणश्यामि स च मे न प्रणश्यति। तात्पर्य, जो मुझे सर्वत्र देखता है और सब कुछ मुझ में देखता है, उसके लिए न तो मैं कभी अदृश्य होता हूँ और न वह मेरे लिए अदृश्य होता है। Hare Krishna.
जो मुझे सर्वत्र देखता है और सब कुछ मुझमें देखता है, उसके लिए ना तो मैं कभी अदृश्य होता हूँ और ना वह मेरे लिए अदृश्य होता है। तो यहाँ पे भगवान कह रहे हैं कि जो सभी जीवों में मुझको देखता है ना, मुझे सर्वत्र देखता है। सर्वत्र देखने का मतलब कि समस्त जीवों में जो मुझे देखता है और सब कुछ मुझमें देखता है, यानी कि भगवान में ही वो सब कुछ देखता है। तो भगवान कह रहे हैं उसके लिए मैं कभी भी अदृश्य नहीं होता हूँ और ना वह मेरे लिए कभी अदृश्य होता है, यानी कि वह व्यक्ति भी भगवान के लिए कभी भी अदृश्य नहीं होता है। तो prabhupada अपने पर्पट में लिखते हैं कि krishna भावना भावित व्यक्ति भगवान krishna को सर्वत्र देखता है और सा, और सारी वस्तुओं को krishna में देखता है। ऐसा व्यक्ति भले ही प्रकृति की पृथक पृथक अभिव्यक्तियों को देखता प्रतीत हो, किंतु वह प्रत्येक दशा में इस krishna भावनामृत से अवगत रहता है और प्रत्येक वस्तु krishna की ही शक्ति की अभिव्यक्ति है। krishna भावनामृत का मूल सिद्धांत ही यह है कि krishna के बिना कोई अस्तित्व नहीं है और krishna ही सर्वेश्वर है। krishna भावनामृत krishna प्रेम का विकास है, ऐसी स्थिति जो भौतिक मोक्ष से परे है। तो यहाँ पे यही चीज बता रहे हैं कि जो भगवान को सभी जगह देखता है, हर चीज में, हर जीव में भगवान को देखता है और भगवान में ही सब कुछ देखता है, तो भगवान बता रहे हैं कि वह कभी भी अदृश्य नहीं होता मेरे लिए और ना मैं उसके लिए कभी भी अदृश्य होता हूँ। इस तरह से भगवान यहाँ पे समझा रहे हैं, यानी कि पूर्ण योगी की जो अवस्था है भगवान उसको बता रहे हैं। श्लोक संख्या 31।
सर्वभूतस्थितं यो मां भजतेकत्वमास्थितः सर्वथा वर्तमानोऽपि स योगी मयि वर्तते। भावार्थ, जो योगी मुझे तथा परमात्मा को अभिन्न जानते हुए परमात्मा की भक्तिपूर्वक सेवा करता है, वह हर प्रकार से मुझमें सदैव स्थित रहता है। Hare krishna.
Hare krishna. जो योगी मुझे तथा परमात्मा को अभिन्न जानते हुए परमात्मा की भक्ति पूर्वक सेवा करता है, वह हर प्रकार से मुझमें सदैव स्थित रहता है। तो भगवान अब इस बात को और क्लियर यहाँ पे कर रहे हैं कि जो योगी परमात्मा का ध्यान करता है वह अपने अंतःकरण में चतुर्भुज विष्णु का दर्शन krishna के पूर्ण रूप में शंख, चक्र, गदा तथा कमल पुष्प धारण किए करता है। योगी को यह जानना चाहिए कि विष्णु krishna से भिन्न नहीं है, यानी कि भगवान बता रहे हैं कि ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्दते, यानी कि जो जैसा कि हमने कल बताया था कि जो ये मानता है कि परमात्मा ही भगवान के अंश है, यानी कि परमात्मा स्वरूप जो भगवान का अपने हृदय में वह देख रहा है वो krishna से अभिन्न है, वो krishna से क्या है, अभिन्न है। तो जब हृदय में, अंतःकरण में कोई भगवान के चतुर्भुज विष्णु के रूप का दर्शन करता है, शंख, चक्र, गदा, कमल पुष्प धारण किए हुए, तो उस योगी को ये समझना चाहिए कि ये विष्णु जो का स्वरूप जो दर्शन कर रहा है वो भगवान krishna से भिन्न नहीं है ना। तो परमात्मा रूप में krishna क्या है, भगवान जन जन के हृदय में स्थित है।
तो ये असंख्य जीवों को हृदयों में स्थित असंख्य परमात्माओं में भगवान कह रहे हैं इसमें कोई अंतर नहीं है, भगवान ही सभी में परमात्मा स्वरूप में, सभी के हृदय में परमात्मा स्वरूप में स्थित है। तो भगवान को इस तरह से हमें परमात्मा से अभिन्न नहीं मानना चाहिए, भगवान की परमात्मा स्वरूप में उनकी भक्ति पूर्वक सेवा करना चाहिए। इस तरह से भगवान कह रहे हैं कि हर प्रकार से मुझ में सदैव स्थित रहता है। तो जैसा भगवान ने पिछले श्लोक में बताया, तो भगवान ने इसी बात को और यहाँ पे क्लियर किया कि किस प्रकार से, हर प्रकार से कैसे कोई मुझ में सदैव स्थित रह सकता है। श्लोका संख्या बत्तीस।
आत्मौपम्येन सर्वत्र समं पश्यति योऽर्जुन सुखं वा यदि वा दुःखं स योगी परमो मतः। तात्पर्य, हे अर्जुन, वह पूर्ण योगी है जो अपनी तुलना से समस्त प्राणियों की उनके सुखों तथा दुखों में वास्तविक समानता का दर्शन करता है। Hare Krishna.
Hare Krishna. यहाँ पे जो ये शब्द आया है आत्म, आत्म औपम्येन, आत्म औपम्येन यानी कि अपनी तुलना से। यहाँ पे इसका जो अर्थ निकल के आता है वो ये निकल के आता है कि परमात्मा पर ध्यान करके जब कोई व्यक्ति अपने साधक की स्थिति में क्या होना चाहिए, उसे संभाव होना चाहिए, सबके प्रति संभाव होना चाहिए। तो इसका अर्थ ये हुआ कि अब हर व्यक्ति के जीवन में सुख दुख की स्थिति आती है, सुख दुख से हर कोई परिचित होता है। तो अपने अनुभव के आधार पे दूसरों के विषय में हमें सोचना चाहिए। इसका अर्थ ये हुआ कि जो चीज हमें अच्छी नहीं लगती है, जिसको हम मानते हैं कि ये हमें ठीक नहीं लग रहा है, उसी तरह से हमें दूसरों के लिए भी देखना चाहिए ना। जैसे बहुत से लोग हैं दूसरों के हमेशा इंसल्ट कर देते हैं, दूसरों के प्रति उनका व्यवहार अच्छा नहीं होता, वो कटु वचन का व्यवहार करते हैं। लेकिन वैसे ही व्यवहार अगर कोई उनके साथ करे तो उनको क्या लगता है, बुरा लगता है, उन्हें खराब लगता है कि इसने मेरे मुझसे ऐसे बात की, इतने गलत तरीके से बात की, मुझसे ऊंची आवाज में बात की, मुझे कटु शब्द बोले, कटु वचन बोले। तो जो व्यवहार हमें अपने लिए पसंद नहीं है, हमें वो व्यवहार दूसरों के लिए भी नहीं करना चाहिए। तो ये जो हम लोग हमेशा अपने बड़ों से सुनते भी आए हैं, हमने बहुत जगह पढ़ा भी है कि हमेशा हमें ऐसा व्यवहार करना चाहिए जो व्यवहार हमें स्वयं के लिए पसंद हो। तो भगवान यही बात यहाँ पे बताना चाह रहे हैं कि हे अर्जुन, वह पूर्ण योगी है जो अपनी तुलना से समस्त प्राणियों की उनके सुखों तथा दुखों में वास्तविक समानता का दर्शन करता है। यानी कि जो अपने सुख दुख की तुलना दूसरों से करता है, जो चीज उसको पसंद होती है वैसे ही व्यवहार वो दूसरों के साथ करता है। लेकिन जो चीज स्वयं को पसंद नहीं होती है, जिससे लगता है कि उसे दुख मिलता है, तो वैसा व्यवहार वो सामने वाले के साथ नहीं करता, वैसी ही समानता का दर्शन वो करता है। तो इस तरह का व्यक्ति भगवान बता रहे हैं कि पूर्ण योगी कहलाता है। तो देखिए हमने कितनी बहुत सारी चीजें ऐसी पढ़ी हैं जो हमने पहले कभी सुना था, लेकिन भगवत गीता में भगवान वो सारी बातें बता रहे हैं जो हमें अपने व्यवहार में दूसरों के प्रति लाना चाहिए। अब अर्जुन देखते हैं क्या कह रहे हैं। अर्जुन उवाच। Hare Krishna माता जी।
अर्जुन उवाच, योऽयं योगस्त्वया प्रोक्तं साम्येन मधुसूदन एतस्याह न पश्यामि चंचलत्वा स्थितिं स्थिराम। भावार्थ, अर्जुन ने कहा, हे मधुसूदन, आपने जिस योग पद्धति का संक्षेप में वर्णन किया है वह मेरे लिए अव्यावहारिक तथा असहनीय है, क्योंकि मन चंचल तथा अस्थिर है। Hare Krishna.
Hare Krishna. तो अब देखिए अर्जुन भगवान की सभी बातें अर्जुन ने सुनी। अब भगवान के सामने वो अपना क्या पक्ष रख रहे हैं, इतना सुनने के बाद जो है वो अर्जुन क्या कहना चाह रहे हैं। अर्जुन कहते हैं कि हे मधुसूदन, आपने जिस योग पद्धति का संक्षेप में वर्णन किया है वह मेरे लिए अव्यवहारिक तथा असहनीय है, क्योंकि मन चंचल तथा अस्थिर है। यानी कि भगवान ने अभी जिस योगा प्रोसेस के बारे में अर्जुन को बताया, अर्जुन ने उसे बहुत ध्यान से सुना और अर्जुन ने कंक्लूजन निकाला कि भगवान यहाँ पे मन को संयम करने की बात कर रहे हैं, क्योंकि मन को कंट्रोल करने का प्रयास करने के विषय में बता रहे हैं। तो अर्जुन अपनी बात रख रहे हैं कि भगवान मन जो होता है, मन जो मेरा है वो चंचल है और क्या है, अस्थिर है। तो हम सभी जानते हैं कि जब हम अपनी एक डेली लाइफ के प्रैक्टिकल में भी हम देखते हैं कि जब हम चैंटिंग करते हैं, अगर आप में से सभी हो सकता है एक माला, दो माला, सोलह माला आप सभी करते होंगे, तो जब भी हम चैंटिंग करते हैं तो चैंटिंग करते समय क्या है, हमें अपने मन को भगवान के नाम में लगाना होता है, लेकिन हम एक माला भी पूरी तरह से भगवान में मन नहीं लगा पाते हैं। तो मन जो है ये बहुत ही चंचल होकर के हमें भटकाता रहता है। तो इस प्रकार से अर्जुन कह रहे हैं कि संभाव होके भगवान योग करना संभव नहीं है। लेकिन अगर आप कहोगे भगवान की एक दो दिन के लिए ऐसा करो, एक दो दिन के लिए मन को स्थिर रखो, तो ऐसा हो सकता है। पर आप कह रहे हो कि ऐसा हमें अपने जीवन में, अपने जीवन में इस तरह का संभाव लाना है, तो कैसे हो पाएगा भगवान? दुनिया में अर्जुन देखिए अब किस किस तरह से अपनी बात को भगवान को समझा रहे हैं। अर्जुन कहते हैं कि दुनिया में सभी प्राणी को सुख प्रिय होना चाहिए और दुख उनको क्या होता है, अप्रिय होता है। तो ये कैसे संभव हो सकता है भगवान की सबको हमेशा सुख ही मिले और दुख ना मिले? तो भगवान कह रहे हैं कि भगवान के अपने संबंधियों के प्रति जो है हमें न्यूट्रल होना चाहिए ना। जो अभी पीछे भगवान ने जितनी बातें बताई हैं, अर्जुन एक एक करके उन सबों को तर्क के साथ अपना प्रस्तुत कर रहे हैं। फिर भगवान से वो कहते हैं कि भगवान संबंधियों के प्रति आप कह रहे हैं कि हमें न्यूट्रल होना चाहिए सभी के प्रति ना, पर शत्रुओं के प्रति हम कैसे संभव हो सकते हैं? अब आप मुझसे बोलो कि दुर्योधन और युधिष्ठिर दोनों के प्रति तुम संभाव रहो, क्योंकि दोनों मेरे भाई हैं, तो दोनों का सुख और दुख मेरे लिए समान रूप से कैसे हो सकता है? मैं एक ही बात दोनों के लिए कैसे सोच सकता हूँ ना? ऐसा हो सकता है कि आप भगवान कह रहे हैं तुम जो योगा में स्थित होते हैं वो सभी के लिए संभव होते हैं, आप भगवान ये बात बता रहे हो, ठीक है, लेकिन युधिष्ठिर भी मेरे भाई हैं, दुर्योधन भी मेरे भाई हैं, तो मैं दोनों के लिए एक ही बात कैसे सोच सकता हूँ? दोनों के लिए समान रूप से सुख कैसे देख सकता हूँ ना? तो भगवान के सामने अर्जुन ये तरह तरह के तर्क रख रहे हैं।
फिर वो arjun कहते हैं भगवान से कि हे भगवान, अगर आप बोलोगे तो सभी को विवेक बुद्धि के समान देख सकता हूं मैं, पर एक दो दिन तक ये संभव है, पर आप कहो कि हमेशा के लिए मैं सबको विवेक बुद्धि में एक समान देखूं तो ये मेरे लिए संभव नहीं है। तो भगवान से कह रहे हैं कि भगवान विवेक बुद्धि को चंचल मन क्या कर लेता है, हर लेता है। जो हमारी बुद्धि होती है, जो हमारी विवेक बुद्धि होती है, उसको चंचल मन क्या कर लेता है, हर लेता है। तो arjun से ये बात भगवान से, भगवान से arjun ये बात कह रहे हैं, क्योंकि मन जो होता है वो बहुत ही प्रबल होता है। तो मन क्या करता है, वो हमारी विवेक बुद्धि के नियंत्रण में जल्दी आता ही नहीं है। तो बुद्धि को प्रबल मन क्या कर देता है, फेंक देता है। यानी कि हमारी जो बुद्धि है, विवेक बुद्धि है, तो उसको मन क्या कर देता है, उसको भटका देता है, उसको उठा करके फेंक देता है। इसीलिए भगवान से कह रहे हैं कि भगवान मैं समभाव को कंटिन्यू नहीं कर सकता हूं, मैं सभी के प्रति एक दो दिन तुम आप कहोगे तो हो सकता है मैं समभाव कर पाऊं, लेकिन हमेशा के लिए मैं उसे समभाव नहीं कर सकता हूं। arjun अपनी बात को इस तरह से भगवान के सामने रखते हैं। तो इस तरह से जब भगवान के सामने रखते हैं तो arjun आगे और भी बहुत सारा तर्क देते हैं जो हम लोग पढ़ेंगे इसमें। श्लोक संख्या चौंतीस।
चञ्चलं हि मनः Krishna प्रमाथि बलवद्दृढं तस्यान्निग्रहं मन्ये वायोरिव सुदुष्करम्। तात्पर्य, हे Krishna, चूंकि मन चंचल, अस्थिर, उच्च उच्च उच्छृंखल, हठीला तथा अत्यंत बलवान है, अतः मुझे इसे वश में करना वायु को वश में करने से भी अधिक कठिन लगता है। Hare Krishna.
Hare Krishna. तो अभी जैसा पीछे हमने जब पढ़ा, भगवान जब योगियों के विषय में बता रहे थे कि उन्हें द्वंद्वों से मुक्त होना चाहिए, सभी के प्रति समभाव होना चाहिए, मन को स्थिर करना चाहिए, मन तो इधर उधर भटकाएगा लेकिन मन को खींच करके अपने स्थान पे लाना है। तो हमें भी पढ़ करके लगता था कि ये कितना असंभव कार्य भगवान करने को बता रहे हैं इस योग प्रोसेस में। तो यही बात अब arjun भी अपनी रखते हैं कि ये भगवान, ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं है जो आप बता रहे हो, ये योगा प्रोसेस आप बता रहे हो, ये मेरे लिए भी पॉसिबल नहीं है। तो arjun अब आगे और क्या तर्क करते हैं, भगवान से कहते हैं कि मन जो है चंचल है, अस्थिर है, उच्छृंखल है, हठीला है, बहुत बलवान है, मुझे इसे वश में करना वायु को वश में करने से भी अधिक कठिन लगता है। तो भगवान की बातें सुनकर arjun जो कि गृहस्थ जीवन में है ना, तो उनके लिए ये बहुत ही मुश्किल लग रहा है ये सब कुछ। तो भगवान से कह रहे हैं कि आप मुट्ठी में वायु कैद करना के समान आप जैसा बता रहे हो। तो भगवान यहाँ पे मन के चार गुण को बारे में arjun बताते हैं कि उनका मन कैसा है, चंचल है ना। जैसे हमारा मन भी क्या होता है, अभी हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, हो सकता है अभी पढ़ते पढ़ते ही हमारा जो मन है वो कहीं विदेश चला जाए, किसी रिश्तेदार के घर पे चला जाए, पड़ोसी के घर में चला जाए ना। मन का क्या है, मन तो क्षण भर में कहीं से कहीं पहुंच सकता है। उच्छृंखल, उच्छृंखल का अर्थ हुआ कि ये प्रवृत्ति इसमें मन में सदैव ही बनी रहती है, यानी कि मन जो अनकंट्रोल फॉर्म में इधर उधर जो घूम रहा है, ये प्रवृत्ति इसमें बनी ही रहती है। अब आप सोचो कि मन को कंट्रोल कर लो, मन को एक जगह पे स्थिर कर लो, तो ये पॉसिबल ही नहीं है, बिल्कुल पॉसिबल नहीं, इम्पॉसिबल है ये। फिर क्या है, हठीला, तो यानी कि बहुत जिद्दी स्वभाव का है मन हमारा। अगर इसने जो एक बार ठान लिया तो बस ठान लिया। अगर मन कह रहा है कि मुझे ये कार्य करना है तो करना है, मन कह रहा है मुझे आ, गुलाब जामुन खाना है तो हमको बस गुलाब जामुन खाना है, येन केन प्रकारेण बस गुलाब जामुन चाहिए ही चाहिए ना। तो इस तरह से मन जो होता है बहुत ही जिद्दी होता है, हमसे वो कार्य करवा के ही रहता है। अत्यंत बलवान, बहुत बलवान होता है, बहुत प्रयास करने पर भी ये मन हमारे बस में जल्दी नहीं आता है। तो ये जो चार बातें arjun ने बताई हैं, बहुत ही प्रैक्टिकल होकर के arjun ने बताई है। एक्चुअली ये arjun अपनी बात नहीं बता रहे हैं, arjun तो एक सिद्ध योगी है। ये एक्चुअली हमारे बारे में arjun बता रहे हैं कि हम जैसे जो लोग हैं उनके लिए ये पॉसिबल ही नहीं है कि मन को कंट्रोल कर सके, क्योंकि ये चार चीजें हमेशा मन के साथ बनी रहती हैं: चंचल, श्रृंखल, हठीला और बलवान। तो इस तरह से arjun जो है अपनी बात यहाँ पे भगवान के सामने मन के विषय में रखते हैं। श्लोक संख्या पैंतीस, अब देखते हैं भगवान क्या कहते हैं।
श्रीभगवानुवाच असंशयं महाबाहो मनो दुर्निग्रहं चलम् अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येन च गृह्यते। भावार्थ, भगवान श्री krishna ने कहा, हे महाबाहो कुंती पुत्र, निसंदेह चंचल मन को वश करने में वश में करना अत्यंत कठिन है, किंतु उपयुक्त अभ्यास द्वारा तथा विरक्ति द्वारा ऐसा संभव है। Hare krishna.
Hare krishna. देखिए भगवान भी एक्सेप्ट कर रहे हैं इस बात को, भगवान भी arjun की बात को मान रहे हैं। वो कह रहे हैं हाँ arjun तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, निस्संदेह चंचल मन को वश में करना अत्यंत कठिन है। तो ये बात भगवान भी एक्सेप्ट कर रहे हैं, लेकिन भगवान अब सोल्यूशन भी दे रहे हैं कि किस तरह से इस चंचल मन को वश में किया जा सकता है। भगवान कह रहे हैं उपयुक्त अभ्यास के द्वारा और विरक्ति द्वारा ऐसा संभव है। <clears throat> तो यहाँ पे भगवान कह रहे हैं कि मन बहुत चंचल है, भगवान ने इसे स्वीकार किया, लेकिन भगवान एक उपाय भी यहाँ पे बता रहे हैं। तो इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे किसी को बहुत बड़ी बीमारी हो गई हो, बहुत ही ऐसी बीमारी है जो कि जिसका इलाज जल्दी संभव नहीं होता है, और उसको अगर दवा दी जाए, नॉर्मल दवाइयां दी जाए तो क्या होगा, वो दवाइयां काम करेंगी? नहीं करती हैं वो दवाइयां ना, काम नहीं करेंगी। तो अच्छे डॉक्टर के पास हमें जाना पड़ता है, उसका जो स्पेशलिस्ट होता है उसके पास जाना पड़ता है। तो वो डॉक्टर जब ऑब्जर्वेशन करता है तो कंसल्ट करके हमें क्या बताता है, दवाई बताता है। तो धीरे धीरे जब हम वो दवाइयां लेना शुरू करते हैं तो हम धीरे धीरे ठीक हो जाते हैं। उसी तरह से भगवान जो बता रहे हैं यहाँ पे यही चीज है कि ये जो मन है इसको कि कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है। ये बहुत ऐसी बीमारी के समान है जिसकी नॉर्मल औषधि जो है काम में नहीं आ सकती है। तो भगवान यहाँ पे जो उपाय बता रहे हैं, भगवान एक डॉक्टर के समान एक ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं और हमें जो इलाज है वो बता रहे हैं कि किस तरह से इसका इलाज किया जा सकता है, अभ्यास के द्वारा और विरक्ति के द्वारा।
तो अभ्यास का अर्थ होता है, आप सभी जानते हैं, प्रैक्टिस का मतलब होता है कि लगातार उस कार्य को निरंतर करते रहना। और विरक्ति का अर्थ होता है कि जो कार्य हम कर रहे हैं उसमें अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए नहीं, बल्कि जब हम भगवान की इंद्रिय तृप्तियों के लिए जब कोई कार्य करते हैं तो वो विरक्ति कहलाता है। श्लोक संख्या 36।
असंयतात्मना योगो दुष्प्राप इति मे मतिः वश्यात्मना तु यतता शक्यो वाप्तुमुपायतः। तात्पर्य, जिसका मन उच्च उच्च खल है उसके लिए आत्म साक्षात्कार कठिन कार्य होता है, किंतु जिसका मन संयमित है और जो समुचित उपाय करता है उसकी सफलता ध्रुव है, ऐसा मेरा मत है। हरे कृष्ण।
तो भगवान आगे ही इसे कंटिन्यू करते हुए कहते हैं कि जिसका मन उच्छृंखल है उसके लिए आत्म साक्षात्कार कठिन कार्य होता है, किंतु जिसका मन संयमित है और जो समुचित उपाय करता है उसकी सफलता ध्रुव है, ऐसा मेरा मत है। तो भक्त के लिए जो है बहुत ही मुश्किल नहीं होता है इंद्रियों को संयमित करना, क्योंकि भक्त को क्या करना होता है, अपनी इंद्रियों को केवल भगवान की सेवा में लगाना होता है। तो भक्ति योग के इस युग में आसान है अपनी इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाना ना, जैसे कि चैतन्य महाप्रभु ने बताया है कि अपनी इंद्रियों को हमें भगवान की सेवा में लगाना है। तो इस तरह से जब हमको परामर्श मिल जाता है, सुझाव मिल जाता है अच्छे डॉक्टर से कि अभ्यास करना है, मन को जो है केवल भगवान की सेवा में लगाना है, तो इस तरह से धीरे धीरे जब अभ्यास करते रहते हैं हम, तो हम भगवान की सेवा में तत्पर हो जाते हैं। हमें हमारी जो बीमारी है मन को कंट्रोल करने की, जो ना कंट्रोल करने की जो बीमारी है, धीरे धीरे हम उसे कंट्रोल करने का अभ्यास कर सकते हैं। तो अभ्यास और वैराग्य से ही योग जो होता है वो संभव हो सकता है। तो मन जब हमारा नियंत्रित रहता है तो उस स्थिति में समाधि जो है वो की जा सकती है, ऐसा भगवान यहाँ पे बता रहे हैं अर्जुन को। श्लोक संख्या 37।
अर्जुन उवाच अयतिः श्रद्धयोपेतो योगश्चलितमानसः अप्राप्य योगसंसिद्धिं कां कृष्ण गच्छति। भावार्थ, अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, उस असफल योगी की गति क्या है जो प्रारंभ में श्रद्धापूर्वक आत्म साक्षात्कार की विधि ग्रहण करता है, किंतु बाद में भौतिकता के कारण उससे विचलित हो जाता है और योग सिद्धि को प्राप्त नहीं कर पाता। हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण। अब भगवान ने जब ऐसा बताया तो अर्जुन के मन में और भी कुछ प्रश्न आए। तो अर्जुन पूछते हैं कि भगवान, अगर कोई योगी असफल हो जाता है, यानी कि जो ये आप बता रहे हो अभ्यास करने के बारे में, वैराग्य के बारे में, वो अभ्यास भी कर रहा है, वैराग्य भी कर रहा है, अपने मन को परमात्मा में लगा भी रहा है, लेकिन क्या होता है कि वो ऐसा करते हुए हो सकता है कभी-कभी आ, उसकी जो आ, लक्ष्य है उसकी प्राप्ति ना हो, वो भौतिकता भौतिकता में पड़ जाए, विचलित हो जाए उसका मन, तो और योग सिद्धि को प्राप्त अगर वो नहीं कर पाता है तो ऐसे लोगों का क्या गति होता है, arjun अब यहाँ पे ये पूछ रहे हैं। तो prabhupada भी अपने पत्र में बताते हैं कि आत्म साक्षात्कार का मूलभूत नियम यह है कि जीवात्मा यह भौतिक शरीर नहीं है अपितु इससे भिन्न है और उसका सुख शाश्वत जीवन आनंद तथा ज्ञान में निहित है। ये शरीर तथा मन दोनों से परे है। तो आत्म साक्षात्कार का मूल नियम यही है कि जीवात्मा ये भौतिक शरीर नहीं है बल्कि इससे भिन्न भगवान का शाश्वत अंश है। ये बात यहाँ पे prabhupada बता रहे हैं। उसके prabhupada ये भी बता रहे हैं अपने पर्पट में कि अष्टांग योग का अभ्यास इस युग के लिए सामान्यतः बहुत कठिन है। यानी कि जो भगवान ने अभी ये योग पद्धति के बारे में बताया है अष्टांग योग के, तो prabhupada अपने पर्पट में बता रहे हैं कि ये बहुत ही इस युग के लिए ये बहुत ही कठिन प्रक्रिया है। निरंतर प्रयास होने पर भी मनुष्य अनेक कारणों से असफल हो सकता है। यानी कि इस युग में अगर हम अष्टांग योग के प्रयास करें, निरंतर प्रयास भी करें, तो भी बहुत सारे ऐसे कारण हमारे सामने आ सकता है जिसकी वजह से हम इस प्रक्रिया में असफल हो सकते हैं। और prabhupada ये भी बता रहे हैं कि पहला कारण तो ये हो सकता है कि मनुष्य इस विधि का पालन करने में पर्याप्त सतर्क ना रह पाए, यानी कि ये जो कलयुग है इसमें हम पूरी तरह से सतर्क भी नहीं रह पाते हैं। तो ये कुछ कारण है जिसकी वजह से prabhupada भी कह रहे हैं कि अष्टांग योग जो है इस युग में करना बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही कठिन है और इसमें असफल होने के जो हमारे चांसेस हैं वो बहुत ज्यादा है। श्लोक संख्या अड़तीस।
कच्चिन्नो भयविभ्रष्टश्छिन्नाभ्रमिव नश्यति अप्रतिष्ठो महाबाहो विमूढो ब्रह्मणः पथि। तात्पर्य, हे महाबाहु krishna, क्या ब्रह्म प्राप्ति के मार्ग से भ्रष्ट ऐसा व्यक्ति आध्यात्मिक तथा भौतिक दोनों ही सफलताओं से च्युत नहीं होता और छिन्न भिन्न बादल की भांति विनष्ट नहीं हो जाता, जिसके फलस्वरूप उसके लिए किसी लोक में कोई स्थान नहीं रहता। Hare Krishna.
इसी बात को अब arjun जो है फिर से आगे कंटिन्यू करते हुए कह रहे हैं कि हे भगवान, क्या ब्रह्म प्राप्ति के मार्ग से भ्रष्ट ऐसा व्यक्ति आध्यात्मिक तथा भौतिक दोनों ही सफलताओं से च्युत नहीं होता और छिन्न भिन्न बादल की भांति विनष्ट हो जाता है, जिसके फलस्वरूप उसके लिए किसी लोक में कोई स्थान नहीं रह जाता है। तो भगवान से पूछ रहे हैं कि इसकी स्थिति क्या होगी जो कर्म का अवलंबन भी नहीं कर पाया, यानी कि कर्म को देखिए कर्म भी नहीं कर पाया और योग में भी आगे नहीं बढ़ पाया ना। तो इस तरह से भगवान से पूछ रहे हैं कि ये ऐसा व्यक्ति जो दोनों में ही पतित हो जाए, यानी कि कर्म भी नहीं कर पाया और ये योग भी नहीं कर पाया, उसकी क्या गति होगी। तो उदाहरण के लिए arjun यहाँ पे बता रहे हैं कि जैसे बादल का टुकड़ा जो होता है, जब एक बादल से निकल करके दूसरे बादल तक पहुंचने का जब प्रयास करता है तो बीच में क्या हो जाता है, कभी कभी वो लुप्त हो जाता है। तो यही चीज अब arjun कह रहे हैं कि वो कर्म भी नहीं कर पाया और योग में भी आगे नहीं बढ़ पाया, तो उस ऐसे व्यक्ति की गति क्या होगी। तो योग करना तो चाह रहा है लेकिन कर नहीं पाया। तो इस तरह से arjun यहाँ पे भगवान से पूछ रहे हैं ऐसे लोगों की स्थिति के बारे में। तो prabhupada अपने पर्पट में बताते हैं कि यदि महत्वाकांक्षी ब्रह्मवादी असफल होता है तो वह दोनों ओर से जाता है ना। महत्वाकांक्षी यानी कि जिसे अभी कर्मों की इच्छा है, कर्म कर रहा है जो। दूसरे शब्दों में वह ना तो भौतिक सुख भोग पाता है ना आध्यात्मिक सफलता ही प्राप्त कर पाता है। उसका कोई स्थान नहीं रहता, वह छिन्न भिन्न बादल के समान होता है। कभी कभी आकाश में एक बादल छोटे बादल खंड से विलग होकर एक बड़े खंड से जा मिलता है, किंतु यदि वह बड़े खंड से नहीं जुड़ पाता तो वायु उसे बहा ले जाती है और वह विराट आकाश में लुप्त हो जाता है। तो इसी तरह से arjun ऐसे लोगों की स्थिति के बारे में पूछ रहे हैं कि ऐसे लोगों का क्या होता है। श्लोक संख्या उनतालीस।
एतमनें संशयं krishna हेतुमहस्य शेषतः त्वदन्य संशयास्य चेत्ता न ह्युपपद्यते। भावार्थ, हे krishna, यही मेरा संदेह है और मैं आपसे इसे पूर्णतः दूर करने की प्रार्थना करता हूँ। आपके अतिरिक्त अन्य कोई ऐसा नहीं है जो इस संदेह को नष्ट कर सके। हरे krishna.
हरे krishna. तो arjun भगवान से यही पूछ रहे हैं कि उस योगी की गति क्या होती है जो आत्म साक्षात्कार करना चाहता है पर बीच में किसी कारण से क्या हो रहा है, वो फेल हो जा रहा है। आ, वो भौतिक या इंद्रिय तृप्ति में शायद लग जाता है या फिर उसका पतन हो जाता है, तो उसकी गति क्या होती है। तो भगवान से वो इस बात को अब क्लियर कर रहे हैं कि भगवान आप ही हैं जो मेरे संदेह को दूर कर सकते हैं पूरी तरह से। तो मैं आपसे प्रार्थना कर रहा हूँ कि मेरे संदेह को दूर करिए, क्योंकि आपके अतिरिक्त तो और कोई नहीं है जो मेरे संदेह को दूर कर सके। तो भगवान से अब arjun प्रार्थना कर रहे हैं कि आप मेरे संदेह को दूर करिए कि ऐसा योगी जो जिसका योगी कि जो पूरी तरह से योग में आरूढ़ कि योग में सक्सेस नहीं हो पाया है, बीच में जिसका डाउनफॉल हो गया है या बीच में किसी कारण से वो अपने योग का जो चरम है उसको प्राप्त नहीं कर पाया है, तो ऐसी स्थिति में उसकी क्या गति होगी, आप मुझे प्लीज बताइए कि ऐसे लोगों की गति क्या होनी होती है। तो भगवान क्या बताते हैं। हरे krishna. आवाज आ रही है मेरी?
माता जी मैं पढ़ लेता हूँ।
जी माता जी।
श्री भगवानुवाच पार्थ नैवेह नामुत्र विनाशस्य विद्यते न हि कल्याणकृत कश्चिद दुर्तन दुर्गन्ति तात गच्छति। भगवान ने कहा, हे पृथापुत्र, कल्याण कार्यों में निरत योगी का तो का न तो इस लोक में और न परलोक में ही विनाश होता है। हे मित्र, भलाई करने वाला कभी बुरे से पराजित नहीं होता। हरे krishna.
तो भगवान कह रहे हैं कि इस हमने की भगवान ने कहा कि हे पृथा पुत्र, कल्याण कार्यों में निरत योगी का ना तो इस लोक में और ना परलोक में ही विनाश होता है। हे मित्र, भलाई करने वाला कभी बुराई से पराजित नहीं हो पाता, होता है। तो यहाँ पे भगवान साफ साफ कह रहे हैं कि जो लोग कल्याण के कार्यों में लगे रहते हैं, ऐसे योगी जो होते हैं, ना तो इस लोक में और ना ही परलोक में उनका विनाश होता है। तो prabhupada भी अपने पर्पट में लिखते हैं, एक श्रीमद् भागवतम का श्लोक बताते हैं prabhupada, त्यक्त्वा स्वधर्मं चरणाम्बुजं Hare भजन्न पक्वोऽथ पतेत् ततो यदि यत्र क्व भद्रम् अभूदमुष्य किं को वार्थ आप्तो अभजतां स्वधर्मतः। इसका क्या अर्थ है? यदि कोई समस्त भौतिक आशाओं को त्याग कर भगवान की शरण में जाता है तो इसमें ना तो कोई क्षति होती है और ना पतन होता है। दूसरी ओर अभक्त जन अपने अपने व्यवसायों में लगे रह, रह सकते हैं, फिर भी वे कुछ प्राप्त नहीं कर पाते। तो यहाँ पे श्रीमद् भागवतम के इस श्लोका के माध्यम से बताया गया है कि अगर कोई भगवान की शरण ग्रहण कर लिया है, अगर अपनी भौतिक आशाओं, अपनी भौतिक इच्छाओं को त्याग कर जिसने अगर भगवान की शरण ग्रहण कर लिया है, तो उसका ना ही कभी कोई क्षति होता है और ना ही कभी कोई उसका पतन होता है, यानी कि लॉस जैसी कोई चीज उसके जीवन में नहीं होती है। लेकिन जो अभक्त होते हैं, जो भौतिक चीजों में लगे होते हैं, इंद्रिय तृप्तियों में लगे होते हैं, तो ऐसे लोगों का क्या होता है, वो सब कुछ व्यवसायों में जो लगे रहते हैं वे कुछ प्राप्त नहीं कर पाते। यानी कि ऐसे लोग कभी कुछ भी प्राप्त नहीं कर पाते। जैसे एक उदाहरण के रूप में हम समझें कि हम जैसे भौतिक शिक्षा भी तो ग्रहण करते हैं ना, हम शुरू में नर्सरी क्लास में जाते हैं, उसके बाद फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टैंडर्ड में आते हैं, एबीसीडी पढ़ते हैं, देन उसके बाद कॉलेज में आते हैं, फिर हम कुछ कॉम्पिटिशन्स में बैठते हैं, हम वो एग्जाम्स क्रैक करते हैं, हम इंजीनियर बन जाते हैं या डॉक्टर बन जाते हैं या फिर कोई गवर्नमेंट ऑफिस में हम जॉब करते हैं। फिर धीरे धीरे समय के साथ हम अपना जीवन जो है आगे बढ़ाते हैं और एक समय के बाद रिटायर्ड हो जाते हैं और फिर भगवान हमारा ये शरीर जो है हमसे छूट जाता है। जब हमारा अगला जीवन शुरू होता है तो क्या ऐसा होता है कि हमने अगला जीवन जब हमने शुरू किया और जब हमारा एडमिशन होने जा रहा है तो हमने कहा नहीं, पिछले जन्म में तो हमने पीएचडी किया था और हम एक कॉलेज में हम एक प्रोफेसर थे, तो इस जन्म में अब मैं वहीं से अपना जीवन फिर से आरंभ करूंगा। क्या ऐसा कभी हम कहते हैं? नहीं, हमें फिर से वहीं से शुरू करना होता है, फिर से हमें एबीसीडी पढ़ना है, फिर से हमें first second third fourth standard में जाना है, फिर से हमें कॉलेज में जाना है, फिर से हमें डॉक्टरेट पढ़ना है, मेडिकल में जाना है, या जो भी हमारा स्टडी का मेथड है, हमको फिर से वही सारी चीजें फॉलो करनी है। तो यानी कि भौतिक चीजें जो होती हैं वो इस जन्म के साथ क्या हो जाती हैं, समाप्त हो जाती हैं। लेकिन जब हम अध्यात्म में लगते हैं, जब हम भगवान की सेवा में लगते हैं, तो जहां पे हमारी वो सेवा समाप्त होती है तो अगले जन्मों में भगवान वहीं से हमारी सेवाएं जो है फिर से शुरू करते हैं। तो इसीलिए भगवान कह रहे हैं कि इसमें कोई ना क्षति होती है और ना ही इसमें कोई पतन होता है। यही बात भगवान यहाँ पे बताने का प्रयास कर रहे हैं। श्लोक संख्या इकतालीस।
प्राप्त पुण्यकृतां लोकान् उष्विता शाश्वती समाः शुचीना श्रीमतां गेहे योगभ्रष्टोऽपि जायते। असफल योगी पवित्र आत्माओं के लोकों में अनेकानेक वर्षों तक भोग करने के बाद या तो सदाचारी पुरुषों के परिवार में या कि धनवान के कुल में ही जन्म लेता है। Hare Krishna.
Hare Krishna. तो यहाँ पे भगवान बता रहे हैं कि ऐसे लोग जो होते हैं जो जिनका योग में जो आत्म साक्षात्कार करना चाहते हैं पर बीच में किसी न किसी वजह से उनका पतन हो गया है या जो भी कारण है, तो भगवान बता रहे हैं कि ऐसे लोग क्या होते हैं, अच्छे कर्मों का भोग करते हैं पहले अच्छे कुलों में, जहां से तो पहले अच्छे कर्म का भोग करते हैं, फिर अच्छे कुलों में उनका जन्म होता है, और जहां से उनकी भक्ति रुकी होती है तो अगले जन्म में भक्तों के संपर्क में आने से वहां से उनकी भक्ति क्या होती है, वहां से शुरू होती है। या फिर वो ऐसे परिवार में जन्म लेते हैं जहां से उनकी भक्ति जो है वो आगे बढ़ पाती है। या फिर धनवान कुल में जन्म लेने से क्या होता है, पैसों के विषय में उनको नहीं सोचना पड़ता है, क्योंकि हमारे जीवन में जीवन यापन करने के लिए धन की आवश्यकता हम सबको पड़ती है। तो अगर हमारे जीवन में पैसे की कमी रहती है तो हम धन को संचय करने में लगे रहते हैं, यानी कि हमारा जो ध्यान होता है वो धन को संचय करने में लगा रहता है कि पैसे कैसे कमाने हैं, नौकरी कैसे करनी है, हम इन विषयों के विषय में ज्यादा सोचने लगते हैं। लेकिन जो ऐसे भक्त ऐसे भक्त होते हैं जो जिनका जन्म होता है धनवान कुल में, तो उनको पैसों के विषय में, धन के विषय में ज्यादा सोचना नहीं होता, क्योंकि भगवान के कृपा से उनके पास ऑलरेडी इतना धन होता है कि उनका जीवन यापन जो है वो आराम से आसानी से चल सकता है, उनको उसके विषय में नहीं सोचना है। तो जब इस विषय में नहीं सोचना होता है तो वो आसानी से भगवान से जुड़ जाते हैं और अपनी भक्ति जहाँ पे रुकी होती है वहां से आगे बढ़ाने में उनको मदद मिलती है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि भगवान जो है वो बहुत ही दयालु होते हैं। भगवान की सेवा हम जहाँ पे हमारी रुकती है इस जन्म में, तो आगे भगवान उसे क्या करते हैं, कैरी फॉरवर्ड कर देते हैं। तो ये भक्ति जो है ना, जो हम भक्ति करते हैं, ये हमारा दिव्य बैंक कहलाता है। तो ये हमारा नॉर्मल बैंक अकाउंट नहीं है। हम जब यहाँ पे जो पैसा रख रहे हैं अपने अकाउंट में ना, अगर हमारी कल मृत्यु हो जाती है तो वो अकाउंट का पैसा हमारे साथ कहीं नहीं जाएगा, वो यही इसी भौतिक दुनिया में ही रह जाएगा, वो हमारे साथ कहीं नहीं जाएगा। लेकिन जो हम भगवान का नाम लेते हैं ना, ये नाम जो है ये दिव्य अकाउंट में जमा होता है और ये दिव्य अकाउंट जो है ये जन्म जन्मांतर तक हमारे साथ रहता है। तो ये normal account, normal bank account की तरह नहीं होता है। तो भगवान इस तरह से परम दयालु हैं और भगवान का एक बार भी जब हम नाम लेते हैं तो भगवान उसको हमेशा याद रखते हैं। श्लोक संख्या बयालीस।
अथवा योगिनामेव कुले भवति धीतताम् एतद्धि दुर्लभतरं लोके जन्म यदीदृशम्। भावार्थ, अथवा यदि दीर्घ दीर्घकाल तक योग करने के बाद असफल रहे तो वह ऐसे योगियों के कुल में जन्म लेता है जो अति बुद्धिमान है। निश्चय निश्चय ही इस संसार में ऐसा जन्म दुर्लभ है। Hare Krishna.
तो यहाँ पे भगवान कह रहे हैं कि मनुष्य जीवन जो है बहुत ही दुर्लभ है, तो हमें उसका उपयोग करना है, भगवान का नाम लेना है। और अगर भक्तों का घर अगर जन्म मिलता है तो ये और भी सुदुर्लभम हो जाता है। यानी कि अगर भक्त के घर में किसी का जन्म, किसी बच्चे का जन्म होता है तो वो सुदुर्लभम हो जाता है, यानी कि वो जन्म से ही भक्तों के संगत में अब वो आ गया। अब उसको कहीं पे बाहर से कहीं भक्ति के बारे में नहीं जानना है, किसी बाहर निकल के भक्तों के संग में नहीं, उसे घर में ही अपने भक्तों का संग मिल रहा है, जन्म से ही उसे भक्तों का संग मिल रहा है, जन्म से ही उसे भगवान के नाम का श्रवण सुनने को मिल रहा है, कीर्तन सुनने को मिल रहा है। तो इस तरह से भगवान कह रहे हैं कि जो मनुष्य जीवन है ये तो दुर्लभ है, लेकिन अगर किसी भक्त के घर में किसी का जन्म हो रहा है तो वो क्या हो जाता है, सुदुर्लभम हो जाता है। तो इस तरह से इस संसार में ऐसा जन्म जो है वो दुर्लभ माना जाता है। लेकिन ये किनके लिए है, जिन्होंने दीर्घ काल तक योग करने के बाद जो असफल रहते हैं योगी, उनके विषय में भगवान यहाँ पे ऐसा बता रहे हैं कि उन्हें भक्तों के घर में जन्म मिलता है। श्लोक संख्या तिरालीस।
तत्र तं बुद्धिसंयोगं लभते पौर्वदेहिकं यतते च ततो भूय संसिद्धो कुरु नंदन। भावार्थ, हे कुरुनंदन, ऐसा जन्म पाकर वह अपने पूर्व जन्म की दैवी चिंता को पुनः प्राप्त करता है और पूर्ण सफलता प्राप्त करने के उद्देश्य से वह आगे उन्नति करने करने का प्रयास करता है। Hare Krishna.
तो भगवान यहाँ पे कह रहे हैं कि ऐसा जन्म पाकर वो अपने पूर्व जन्म की दैवी चेतना को पुनः प्राप्त करता है ना। जो पूर्व जन्म में उसने जो भी आ, दैवी चेतना यानी कि जो भी उसकी भक्ति रुक गई थी, जहां पे भी रुक गई थी, तो इस जन्म में वो वहां से फिर से कनेक्ट कर पाता है और फिर इस जन्म में अपनी भक्ति को पूरा करता है, पूर्ण सफलता की प्राप्ति करता है और इस तरह से आगे उसकी उन्नति जो है वो होती है। तो इस जन्म में क्या होता है, पूर्व जन्म में किए गए योग जो होते हैं वो कनेक्ट हो जाते हैं। जो पिछले जन्म में हमने भक्ति की है जिसमें हम सफल नहीं हो पाए, तो इस जन्म में वो वहां से ही कनेक्ट हो जाता है, वहीं से वो जुड़ जाता है और परमात्मा को उनकी निष्ठा तथा योग में निष्ठा जो है इस तरह से वापस पा करके उसको सब कुछ क्या हो जाता है, स्मरण हो जाता है। और इस तरह से ऐसा योगी जो होता है वो उन्नत करने का प्रयास फिर करता है।
श्लोक संख्या चौवालीस।
पूर्वाभ्यासेन तेनैव यते यवशोऽपि सः जिज्ञासुरूपि योगस्य शब्द ब्रह्माति वर्तते। भावार्थ, अपने पूर्व जन्म की देवी चेतना से वह न चाहते हुए भी स्वतः योग के नियमों की ओर आकर्षित होता है। ऐसा जिज्ञासु योगी शास्त्रों के अनुष्ठानों से परे स्थित होता है। Hare Krishna.
अपने पूर्व जन्म की दैवी चेतना से वह ना चाहते हुए भी स्वतः योग के नियमों की ओर आकर्षित होता है। ऐसा जिज्ञासु योगी शास्त्रों के अनुष्ठानों से परे स्थित होता है। तो अपने पूर्व जन्म की दैवी चेतना से, यानी कि पूर्व जन्म में जो उसकी भक्ति रुक गई थी, ना चाहते हुए भी स्वतः योग के नियमों की ओर आकर्षित हो जाते हैं। तो ऐसा व्यक्ति क्या होता है, ना चाहते हुए भी जो कि पूर्व जन्म में उसकी भक्ति जहाँ पे रुकी थी, तो ना चाहते हुए भी वो पूरी तरह से क्या होता है, उसकी ओर आकर्षित हो जाता है। ऐसा जिज्ञासु योगी शास्त्रों के अनुष्ठानों से परे स्थित होता है। यहाँ पे prabhupada बताते हैं अपने तात्पर्य में कि एक सुप्रसिद्ध उदाहरण देते हैं भगवान चैतन्य ने प्रस्तुत किया, जिन्होंने ठाकुर हरिदास को अपने परम प्रिय शिष्य के रूप में स्वीकार किया। यद्यपि हरिदास जन्म मुसलमान परिवार में हुआ था, किंतु भगवान चैतन्य ने नामाचार्य की पदवी प्रदान की कि उन्होंने प्रतिदिन नियम पूर्वक तीन लाख भगवान के पवित्र नाम का जप किया था। और चूंकि वे निरंतर भगवान के पवित्र नाम का जप करते रहते थे, अतः यह समझा जाता है कि पूर्व जन्म में उन्होंने शब्द ब्रह्म नामक वेद वर्णित कर्म कांडों को पूरा किया होगा। तो ये यहाँ पे prabhupada अपने तात्पर्य में बता रहे हैं कि नामाचार्य हरिदास ठाकुर जिस तरह से भगवान के नाम का जपा करते थे, दिन एक दिन में लाखों, तीन लाख नाम, तीन लाख बोले कि भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन करते थे, तो ऐसा बताया जाता है कि हो सकता है पूर्व जन्म में उन्होंने शब्द ब्रह्म नामक वेद वर्णित कर्म कांडों को पूरा किया होगा। तो इस तरह से अगर कोई इस जन्म में भक्ति में लगा हुआ है और आचार्य के रूप में है, तो इसका अर्थ ये हुआ कि पूर्व के जन्म में उसने भगवान के पवित्र नामों का वर्णन किया होगा, पवित्र नामों का कीर्तन किया होगा, जिसके प्रभाव से भगवान ने इस जन्म में उसे अपनी भक्ति को कंटिन्यू करने के लिए आचार्यों की जो है प्रेरणा दी, आचार्यों के संग का प्रभाव देखने को हमें यहाँ पे मिलता है। तो जब तक krishna भावनामृत के नियमों को ग्रहण नहीं करता या भगवान के पवित्र नाम Hare krishna का जाप नहीं कर सकता, अतएव जब तक कोई पवित्र नहीं होता है, तो यहाँ पे prabhupada बताते हैं कि जब तक कोई पूरी तरह से पवित्र नहीं होता है तब तक वो भगवान के नियमों को ग्रहण नहीं कर सकता और भगवान के नाम का जप भी नहीं कर सकता। श्लोक संख्या पैंतालीस।
प्रयत्नाद्यतमानस्तु योगी संशुद्ध किल्बिषः अनेक जन्म संसिद्ध रस्ततो याति परां गतिम्। भावार्थ, और जब योगी कल्मष से शुद्ध होकर सच्ची निष्ठा से आगे प्रगति करने का प्रयास करता है तो अंततोगत्वा अनेकानेक जन्मों के अभ्यास से अभ्यास के पश्चात सिद्धि लाभ करके वह परम गंतव्य को प्राप्त करता है। Hare Krishna.
Hare Krishna. तो यहाँ पे बताने कि पिछले जन्म में अभ्यास और वैराग्य अगर किसी व्यक्ति का पूरा नहीं हो पाया है, योगा में सफल नहीं हो पाया है, तो फिर अगले जन्म में वहीं से शुरुआत करता है, जैसे कि भगवान पीछे बताते आ रहे हैं। और फिर से अगर उसकी भक्ति इनकम्प्लीट होती है, फिर से अगर उसका किसी कारण से वो फेल हो जाता है, आत्म साक्षात्कार नहीं प्राप्त कर पाता है, तो पुनः उसका जन्म होता है। फिर से नहीं कर पाता तो पुनः से जन्म होता है। इस तरह से तब तक उसका जन्म होता है और उसकी भक्ति वहां से कंटिन्यू होती रहती है जब तक कि वो योग में सिद्ध नहीं हो जाता। तो जन्म जन्मांतर का ये प्रयास होता है। तो जन्म जन्मांतर के प्रयास करते करते ही कोई सिद्ध हो पाता है। कोई अगर ये सोचे कि एक ही जन्म में वो भगवान का कीर्तन करेगा और सिद्ध हो जाएगा, तो भगवान कह रहे हैं कि नहीं, ये प्रक्रिया तो जन्म जन्मांतर की है। यानी कि हम भी जन्म जन्मांतर से भगवान का नाम ले रहे हैं, तभी हमने इस जन्म में भगवान का नाम लेने को हमें मिल रहा है। तो ये प्रक्रिया जो है सिद्ध होने की, भगवान कह रहे हैं कि ये जन्म जन्मांतर की होती है। तो <clears throat> कंदर्प मुनि जो है उनका भी ऐसा श्रीमद् भागवतम में कहना है कि अनेक जन्मों से प्रयास करते करते ही धीरे धीरे योग में सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं। तो ये एक जन्म की प्रक्रिया नहीं है, भगवान कह रहे हैं कि ये जन्म जन्मांतर की प्रक्रिया होती है। अगर इस जन्म में हम आत्म साक्षात्कार नहीं कर पाते हैं तो हमें फिर से अगले जन्म में हमारी भक्ति वहीं से शुरू होती है, फिर से हम आत्म साक्षात्कार का प्रयास करते हैं, आकर प्राप्त कर लेते हैं तो भगवान के धाम को प्राप्त होते हैं। लेकिन अगर नहीं कर पाते हैं तो पुनः जन्म लेकर के हमारी भक्ति फिर से वहां से हमारी प्रारंभ होती है। तो ये प्रक्रिया भगवान कह रहे हैं कि ये जन्म जन्मांतर की प्रक्रिया है। अनेकानेक जन्मों के अभ्यास के पश्चात सिद्धि लाभ करके वह परम गंतव्य को प्राप्त करता है। श्लोक संख्या छियालीस।
तपस्विभ्योऽधिको योगी ज्ञानीभ्यो ज्ञानिभ्योऽपि मतोऽधिकः कर्मिभ्यश्चाधिको योगी तस्माद्योगी भवार्जुन। भावार्थ, योगी पुरुष तपस्वी से, ज्ञानी से तथा सकम सकाम कर्मी से बढ़कर होता है। अतः हे arjun, तुम सभी प्रकार से योगी बनो। Hare Krishna.
योगी पुरुष तपस्वी ज्ञानी से तथा सकाम कर्मी से बढ़कर होता है। अतः हे arjun, तुम सभी प्रकार के योगी बनो। तो जब हम योग का नाम लेते हैं तो हम अपनी चेतना को परम सत्य के साथ जोड़ने की बात करते हैं, यानी कि योग का अर्थ है कि भगवान के साथ स्वयं को जोड़ना। तो ये जो योग पद्धति यहाँ पे बताई जा रही है, तो सकाम कर्मों से जब ये योग पद्धति जुड़ती है तो उसे कर्म योग कहते हैं। जब हम चिंतन करने की बात करते हैं तो ये ज्ञान योग कहलाता है। लेकिन जब भगवान की भक्ति से संबंधित हो जाता है योग, तो उसे क्या बोला जाता है? भक्ति योग कहा जाता है। तो भक्ति योग को हम krishna भावनामृत समस्त योगों की परम सिद्धि माना जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे बताया जा रहा है कि योगी पुरुष, लेकिन भगवान कह रहे हैं arjun तुम योगी बनो, यानी कि भक्ति योगी बनो, भक्ति करो तुम, भगवान यहाँ पे arjun से कह रहे हैं।
श्लोक संख्या सैतालीस, और ये श्लोक ऑफ द चैप्टर है। ये बहुत ही अच्छा श्लोक है, यहाँ पे भगवान अब बताने जा रहे हैं सैतालीस श्लोक।
योगिनामपि सर्वेषां मद्गतेनान्तरात्मना श्रद्धा वा भजते यो मे यो मा समे युक्तमनो समे युक्तमो मतः। भावार्थ, और समस्त योगियों में से जो योगी अत्यंत श्रद्धापूर्वक मेरे परायण है, अपने अंतःकरण में मेरे विषय में सोचता है और मेरी दिव्य प्रेमा भक्ति करता है, वह योग में मुझ में परम अंतर अंतरंग रूप में युक्त रहता है और सबों में सर्वोच्च है। यही मेरा मत है। हरे krishna.
हरे krishna. तो भगवान अब क्या कर रहे हैं, डिस्क्लोज करने जा रहे हैं कि वाकई में असली योगी कौन है ना। कर्म योगी, ज्ञान योगी, ध्यान योगी, इनमें से क्या कोई असली योगी है, अपने की भगवान अब इस बात को बताने जा रहे हैं। तो ये एक योगा लेटर प्रोसेस होता है। तो जितना भी योगा प्रोसेस है ना, सभी हमें भक्ति तक ही लेकर के जाते हैं। कर्म योग में हम क्या करते हैं, भगवान के लिए कार्य करते हैं। जैसे हम कोई अच्छा, अगर कोई अच्छा कुक है तो उसे भगवान के लिए, वो भगवान के लिए अच्छा खाना कुक करेगा, भगवान के लिए अच्छा खाना बनाएगा। कोई अगर अच्छा टेलर है तो वो भगवान के लिए अच्छे वस्त्र बनाएगा। तो कोई भी कार्य जो है जो हम भगवान के लिए करते हैं तो ये क्या होता है, कर्म योग, यानी कि जो कर्म है उसे भगवान से संबंधित करके करता है। तो भगवान के लिए जब हम कर्म करते हैं तो भगवान का दिव्य ज्ञान हमारे मस्तिष्क में स्वयं ही आने लगता है ना, और इससे उसे समझना हम शुरू कर देते हैं। जैसे भगवान के लिए प्रारंभ में जब हम कर्म करते हैं तो शुरू में हम क्या करते हैं, हरे krishna महामंत्र शुरू करके करते हैं। तभी हमें क्या होता है, ज्ञान योग समझ में आता है, दिव्य गुण उत्पन्न होता है, और फिर धीरे धीरे हमारी जो बुरी आदतें हैं वो समाप्त होने लगती हैं और हमारा ध्यान जो है वो पूरी तरह से केंद्रित होने लगता है। तो इस तरह से भगवान यहाँ पे बता रहे हैं कि कैसे हर चीज योग कहलाता है। तो अष्टांग योग जो है उसका असली उद्देश्य क्या है, वो भगवान पे ध्यान केंद्रित करना है। तो इस प्रकार अष्टांग योग का रिजल्ट जो है वो हमें मिल जाता है जब हम भगवान के लिए कोई कार्य करते हैं। और फिर ये तीनों मिलकर हमें भक्ति योग में सपोर्ट करते हैं, यानी कि कर्म योग, ज्ञान योग और अष्टांग योग है, ये जो तीनों मिल करके हमें भक्ति योग में सपोर्ट करते हैं। तो अध्याय सात से बारह में आगे जो है भगवान अभी भक्ति योग के विषय में बताएंगे। तो भगवान और भक्तों के विषय में जो आगे भगवान ने बताया है ये बहुत ही मधुर है, इसीलिए आप सब जुड़े रहिएगा ये जानने के लिए। तो ये जो श्लोक है, योगी नाम अपि सर्वेषां मद्गतेन अंतरात्मना श्रद्धावान भजते यो माम स मे युक्त तमो मतः। तो सबसे श्रेष्ठ सर्वोच्च योगी कौन है, ये यहाँ भगवान बताने जा रहे हैं। यहाँ भगवान अब डिक्लेयर करने जा रहे हैं। भगवान बता रहे हैं कि जो अंतःकरण में हमेशा मेरे विषय में सोचता रहता है, मेरा ध्यान करता है, श्रद्धावान भजते, तो भज का अर्थ होता है सेवा करना, यानी कि श्रद्धा पूर्वक मेरा सेवा करता है। भगवान यहाँ पे एकदम क्लियर कर रहे हैं कि वही सर्वश्रेष्ठ है। तो भगवान ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि अब भगवान अध्याय सात से बारह में भक्ति योग के विषय में बताने जा रहे हैं।
तो यहाँ पे जो भगवान की जो गोपियां हैं भगवान की जो है वो शुद्ध भक्त मानी जाती हैं, हमेशा जो है भगवान के विषय में सोचती रहती हैं और कि भगवान जब वन में गए हैं तो भगवान को कहीं कांटा तो नहीं चुभ रहा है, भगवान को भूख तो नहीं लग रही है, कोई असुर तो नहीं आ गया भगवान को मारने के लिए। तो जो असल में योगी होता है ना, वो हर वक्त भगवान का चिंतन करता रहता है, वो हमेशा भगवान का ध्यान करता रहता है और भगवान जो है वो चैत गुरु के रूप में हमेशा हमारे हृदय में रहते हैं और हम देख पाते हैं कि हम किस तरह का कार्य करते हैं। तो भक्त और जो अष्टांग योगी जो होते हैं उनका एम जो होता है वो एक ही होता है। तो हमने अभी यहाँ पे योग के विषय में पढ़ा, तो योग का अर्थ है आध्यात्मिक अभ्यास, यानी कि जो हम आध्यात्मिक अभ्यास कर रहे हैं वही योग कहलाता है। हाथ मोड़ना, पैरों को मोड़ना, अलग-अलग पोस्चर में खड़े हो जाना, ये योग का असली अर्थ नहीं होता है। योग का असली अर्थ होता है भगवान से जुड़ना। तो हर युग में भगवान से जुड़ने के लिए अलग-अलग प्रोसेस बताए गए हैं। तो अष्टांग योग जो भगवान ने अभी इस अध्याय में बताया वो एक्चुअली में इस युग के लिए प्रैक्टिकल नहीं है। हमारे जो कलयुग चल रहा है इसमें ये प्रैक्टिकल नहीं है। तो सतयुग में भगवान सत देखिए अलग अलग युग में जो भगवान का ध्यान करने का प्रोसेस है उसमें सतयुग के लिए बताया गया है कि भगवान का ध्यान करना। तो अष्टांग योग का जो प्रोसेस प्रोसेस एक्चुअली में वो सतयुग के लिए बताया गया है। सतयुग में जो भगवान का ध्यान करते थे वो इस प्रोसेस के थ्रू कर सकते हैं, क्योंकि उस समय लोगों की आयु बहुत ज्यादा हुआ करती थी, सभी जो है वो संत थे, सभी का हृदय बहुत ही निर्मल था। तो उस समय योग की अवस्था में सभी जो थे वो प्रेजेंट थे, तो पवित्र एकांत स्थान भी वहां पे मिल जाया करता था उस समय। त्रेता का जो युग था उसमें यज्ञ करने की विधि है, तो बड़े बड़े त्रेता युग में यज्ञ किए जाते थे भगवान विष्णु के लिए कर्म करना। उसी तरह से द्वापर में बड़े बड़े मंदिरों का निर्माण किया जाता था, विग्रह सेवा करके भगवान से जुड़ते थे। तो और जो कलयुग है, कलयुग में भगवान के नाम की विधि बताई गई है कि किस तरह से कलयुग में सिर्फ भगवान का नाम ही है जो हमें जो है तर, हमें इस कलयुग में तार सकता है, हमें भगवान से जोड़ सकता है। तो कलयुग में भगवान के नाम का जप करके हम भगवान से जुड़ सकते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा है, Hare नाम Hare नाम Hare नाम एव केवलम कलो नास्ते विनास्ते विगतिरन्यथा, यानी कि कलयुग में भगवान हरि के नाम के अतिरिक्त और कोई नहीं है जो हमें गति दिला सके। तो इस तरह से यहाँ पे अनेक शास्त्रों में इसका उल्लेख भी किया गया है। तो Hare krishna महामंत्र जो है वो वेदों का हिस्सा है, वो कली संतरण उपनिषद से लिया गया है। तो कलयुग में जो संतों का तारण, कली संतरण का अर्थ है कि कलयुग में संतों का तारण तरण करने वाला, तारण करने वाला जो मंत्र है that is Hare Krishna महामंत्र। इसीलिए Hare krishna महामंत्र का जाप जो है वो हमें करना चाहिए। तो मुझे लगता है आप सभी Hare krishna महामंत्र का जाप करते होंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पे उसको समझ सकते हैं। तो ये हमारा श्लोका यहाँ पे पूरा हुआ और आज हमारा अध्याय छह जो है वो कंप्लीट हो गया। इस प्रकार श्रीमद् भगवद गीता के छठे अध्याय ध्यान योग का भक्ति वेदांत तात्पर्य पूर्ण हुआ। Hare krishna.
मैं अटेंडेंस शेयर कर देती हूँ।